नमस्कार मित्रों, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो तुला राशि वालों, पिछले 12 सालों से आपके घर में कलेश कर रहे हैं ये तीन लोग। नाम बताएँगे आगे वीडियो में, जानकर कहीं आपके होश न उड़ जाए। आज की वीडियो में 5 सितंबर से 15 सितंबर की भविष्यवाणी भी करने वाले हैं, तो एक तीर से दो निशाने होंगे। वीडियो अंत तक देखिएगा, पारिवारिक सुख शांति बनी रहेगी, व्यापार में तरक्की बनी रहेगी, नौकरी में पदोन्नति बनी रहेगी और यकीनन आपके जीवन में सुख शांति बनी रहेगी। लेकिन शर्त इतनी है कि शुरू से लेकर अंत तक देखना होगा, क्योंकि वीडियो के बीच में सावधानियां भी बताई है और अंत में शत्रु बाधा से बचने के लिए, तंत्र मंत्र से बचने के लिए दो उपाय दिए हैं जो आपका मंगल करेंगे। सर्वप्रथम बाबा महाकाल के सच्चे भक्त इस वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से हर हर महादेव लिखकर तो देखिए, एक बार लिखकर देखिए आपके जीवन में कितना अच्छा सकारात्मक परिवर्तन आएगा। देखिए आने वाले अगले दस दिनों में एक बात आपको महसूस करनी है कि क्या आपका परिवार सुख शांति से रहता है? अगर रहता है तो क्या कोई ऐसा व्यक्ति विशेष है जो आता है और कलेश कराकर जाता है? कई बार हम देखते हैं दोस्तों, परिवार बहुत सुख शांति से रह रहा होता है, पारिवारिक एकता बहुत बढ़िया रह रही होती है, फिर बाहर का कोई व्यक्ति आता है। अब वो पड़ोसी हो सकता है, रिश्तेदार हो सकता है, कोई भी सखा सखी हो सकता है। तो वहाँ वो जैसे ही आते हैं और हमारे परिवार वालों की जैसे उनके साथ बात होती है, वैसे ही वो ऐसा भ्रम उत्पन्न करते हैं, ऐसी सोच उत्पन्न करते हैं कि परिवार के सदस्य एक दूसरे के लिए मन ही मन में नफरत पैदा कर लेते हैं। ऐसा अक्सर होता है, क्योंकि अगर आपके परिवार में सुख शांति है तो ये बाहर वालों से नहीं देखा जाता और आपके घर वालों की एक कमजोरी है कि आप उन्हें कोई बात समझाएंगे वो नहीं समझेंगे, बाहर वाला आकर उन्हें कोई बात समझाएगा तो वो तुरंत समझ जाएंगे। ये उनकी कमजोरी है और इसी कमजोरी का फ़ायदा अक्सर दुश्मन उठाता है और आपके घर में कलेश कराता है। यहाँ पर थोड़ा सा संभल कर रहिएगा दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा सा बचकर रहिएगा दोस्तों, क्योंकि ज़िंदगी जो है वो हर समय ढलती जा रही है, हमारी उम्र कम होती जा रही है और आज कुछ करके नहीं दिखाया तो बाद में बहुत पछतावा होगा। आज परिवार के साथ बैठकर हंसी मशवरा नहीं करा तो कल बहुत पछतावा होगा। आज अगर हम घर के किसी सदस्य व्यक्ति विशेष से बात नहीं कर रहे तो हमें ऐसा लगता है कि हमारे अंदर एटीट्यूड है, हम उससे क्यों बात करें, वो आगे रहकर हमसे बात करेगा। लेकिन दोस्तों ये ज़िंदगी जो है वो बहुत छोटी है। मान लीजिए कल को उस व्यक्ति को कुछ हो जाता है, भगवान ना करे, लेकिन ज़िंदगी का कोई भरोसा तो है नहीं, उस व्यक्ति को कुछ हो जाता है तो आपके मन में बहुत ज़्यादा खटास रहेगी कि काश मैं उससे बात कर चुका होता या काश मैंने उससे बात कर ली होती। तो थोड़े से गिले शिकवे भुलाकर अगर खुद पहल करके लोगों के साथ अच्छे संबंध बनाएंगे तो वो मरते दम तक आपको याद रखेंगे। लोगों का क्या है, लोग तो हमें अपनों के ही खिलाफ भड़काते हैं। मान लीजिए आपने कोई सफलता हासिल की है बहुत मेहनत करने के बाद, तो वहाँ आकर के लोग क्या कहेंगे कि आपने तो गलत कर्म करके, गलत काम करके ये सफलता हासिल की है। कुछ लोग ऐसी बातें करेंगे। तो दोस्तों, एक बात का ध्यान आपको रखना है कि अगर आप खुद की नज़र में और अपने परिवार की नज़र में सही है तो फिर आपको किसी और के सामने खुद को एक्सप्लेन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस आपके परिवार को आप पर भरोसा होना चाहिए। लेकिन दोस्तों, कुछ लोग क्या होते हैं, वो हमारे परिवार वालों को ही हमारे खिलाफ भड़काते रहते हैं, जहर घोलते रहते हैं, कलेश घर में करवाते रहते हैं। ऐसे लोगों को आखिर कैसे बंद किया जाए, ऐसे लोगों को कैसे शांत किया जाए, आगे वीडियो में नाम बता देंगे, आप समझ जाइएगा। और एक बार समझ जाए तो उसके बाद इनके घर पे आने पर थोड़ा सा प्रतिबंध आपको लगाना है। घर वालों को थोड़ा समझाना है कि इनकी बातों में ज़्यादा न आए। घर वालों को थोड़ा सा यहाँ पर अच्छे से ध्यान देना है। आगे वीडियो में बातें होगी, सावधानियाँ भी है आगे, उपाय भी है आगे। अगर आप हमें अपना मानते हैं तो वीडियो अंत तक देखिएगा, क्योंकि दोस्तों हम आपको अपना मानकर आपके जीवन में कोई गड़बड़ ना हो इसलिए महत्वपूर्ण सलाह दे रहे हैं। बिल्कुल अंत तक वीडियो को देखते रहिए। पाँच से पंद्रह सितंबर महत्वपूर्ण बदलाव यहाँ पर जीवन में ये नज़र आ रहा है कि व्यापार में अच्छे अनुबंध बनने वाले हैं। व्यापार में काफ़ी अच्छे समझौते यहाँ पर बनने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, इतना आप ध्यान रखिएगा कि जितना ज़्यादा हो सके आपको अपने दिल की सुननी है। निर्णय आपको कुछ ऐसा लेना है कि यकीनन वो अच्छे रिजल्ट आपको दे। थोड़ी बहुत रिस्क लेनी पड़े तो रिस्क लीजिए, लोगों की ज़्यादा सुननी नहीं है। लोग तो कह देंगे तो बर्बाद हो जाएगा, ये काम मत कर। अपने आप की सुननी है, क्या मैं कर सकता हूँ। जी हाँ, आइए उस व्यक्ति विशेष का नाम बताते हैं जो आपके घर में बार बार आता है और कलेश करा कर जाता है। उस व्यक्ति का नाम दोस्तों ग अक्षर से शुरू होता है। जी हाँ दोस्तों, खास तौर पर वो महिला होने के संकेत बन रहे हैं। जी यानी गॉड जो होता है, जी फॉर गॉड, ग।
ग यानी जितनी भी ग नाम की महिलाएं आपके आसपास है, अगर वो आपके घर में बार बार आ रही जा रही है, उनके आने जाने के बाद घर का माहौल बिगड़ रहा है, कलेश हो रहा है, तो संभल जाइए, सतर्क हो जाइए। आपको किसी से खतरा बने या ना बने, इनसे बन रहा है, आपको यकीनन इनसे दिक्कत बन रही है। और अगर आप संभल जाएंगे तो घर का कलेश संभल जाएगा, और अगर आप नज़रअंदाज करेंगे तो ये इनका काम बहुत खूबसूरती के साथ करते रहेंगे, सदैव आपके घर में विवाद करवाते रहेंगे। तो दोस्तों, अब हम आपको बता चुके हैं नाम, उसका नाम ग से शुरू होता है और महिला होने की संभावना बहुत ज़्यादा बन रही है। अगर आप बात करें, अगर आप एक नौकरी पेशा इंसान हैं, अगर आप नौकरी करते हैं तो आपको वहाँ पर मौजूद ग नाम की महिला से भी बचकर रहना है, क्योंकि ये आपको अपने झांसे में फंसाकर काम करवा सकती है और बाद में आपको धोखा दे सकती है। तो ज़्यादा आकर्षण भी सही नहीं है, इतना समझिएगा, ज़्यादा आकर्षण भी आपके लिए ख़तरनाक साबित होने वाला है। इसी के साथ साथ महफिल में आपकी खूब चर्चा होगी, महफिल में लोग आपके दीवाने होंगे, आपके हुनर को सीखना चाहेंगे, आपसे कुछ बड़ा करवाना चाहेंगे। साथ ही साथ दोस्तों, संभावना ये भी है कि कुछ लोग आपसे जले, वो व्यापारी जो सदैव अपने मन की सुनते हैं, अच्छी उछाल पे अच्छा ग्राफ बना रखा है, वे थोड़े से संभल कर रहे हैं, वे थोड़े से सतर्क यहाँ पर रहें, क्योंकि गड़बड़ हो सकती है। सावधान आपको रहना है, जिम्मेदारी आपकी है, संभलना आपको है। इसी के साथ साथ दोस्तों, बेहतरीन परिणाम यहाँ पर दिखने वाले हैं ज़िंदगी में। बस आप तैयार रहिए, कमर आप कस लीजिए कि मुझे अब कुछ बड़ा करके दिखाना ही दिखाना है। इसी के साथ साथ कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि आपसे नहीं होगा, तो हम कहते हैं हर उस घर में मिठाई जाएगी जो ये कहते थे कि आपसे नहीं हो पाएगा। इतना आप ध्यान रखिएगा, हर उस घर में मिठाई जाएगी जो ये कहते थे कि तुमसे नहीं हो पाएगा। बस आपको अपने आप को प्रूफ करके दिखाना है, यूँ नहीं सोचना है कि मेरे से नहीं होगा। एक छोटा सा दीपक पूरे अंधकार को दूर कर देता है, एक बिजली की मार चट्टान को चकनाचूर कर देती है। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर छोटी सी चींटी हाथी के कान में घुस जाए तो वो हाथी से भी तांडव करवा सकती है। तो आपकी कद काठी क्या है कोई मायने नहीं रखता, आपका रंग क्या है कोई मायने नहीं रखता, आप कैसे दिखते हैं कुछ मायने नहीं रखता। मायने रखता है आपका आत्मविश्वास कितना है, आपका हौसला कितना है, आपके अंदर जिगर कितना है, और वही आपको सफलता तक पहुंचाएगा। अब दोस्तों दो उपाय बता देते हैं ताकि आपके जीवन से तंत्र मंत्र का प्रभाव दूर हो जाए, शत्रु पीड़ा दूर हो जाए। आपको एक श्रीफल लेना है जिसे नारियल कहा जाता है। देखिए, हर शुभ काम में नारियल का इस्तेमाल होता है और ये भगवान को चढ़ाया भी जाता है क्योंकि उनका मन पसंदीदा भोग होता है। नारियल आपने लिया, उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, 21 बार अपने सर के ऊपर से वो नारियल उछाल लेना है, घुमा लेना है। इसके बाद आप क्या करें, उसी नारियल को चढ़ा दीजिए हनुमान जी को। वहाँ बैठिए, हनुमान चालीसा का पाठ कर लीजिए सच्चे मनोभाव के साथ। मन में गलत विचार उस समय ना आए, ध्यान रखें। कुछ समय बाद वहाँ से वो नारियल पुनः उठाइए और बहते हुए जल में प्रवाहित कर दीजिए। दुश्मन की पीड़ा से मुक्त होने का ज़बरदस्त उपाय है, करके ज़रूर देखिएगा। अब आप देख रहे हैं दोस्तों कि आपके घर में अशांति बनी हुई है, पारिवारिक कलेश बना हुआ है, चाह कर भी वैसा रिजल्ट नहीं आ रहा जैसा आप चाहते हैं, तो आपको एक काम करना होगा। वो काम ये है दोस्तों कि आपको एक सरसों का तेल का दीपक हनुमान जी के समक्ष लगाना है और उसके अंदर दो लौंग डाल देनी है, यानी एक लौंग का जोड़ा आपको डाल देना है। बेहतरीन शानदार परिणाम इसके दिखेंगे, कलेश सारे खत्म होंगे, कृपा बालाजी महाराज की मिलेगी। है इन दस दिनों के दौरान करियर कारोबार में एक अच्छा मौका, अच्छा सुअवसर आपको प्राप्त होने वाला है। आपको भाग्य और कर्म का सहयोग मिलने वाला है, जो कि आपको मन चाही सफलता प्राप्त कराने वाला है। अपने मित्र और शुभचिंतकों की मदद से अपने सपनों को साकार करने में आप कामयाब रहेंगे। यदि किसी योजना या कारोबार में आपका धन फंसा था तो वह इष्ट मित्रों या फिर किसी प्रभावी व्यक्ति की मदद से अब वापस बाहर आने वाला है। ये बहुत बढ़िया बात है। कार्य व्यवसाय में उन्नति होगी। सत्ता सरकार से जुड़े लोगों के लिए समय बेहद ही शुभ है और कोई बड़ी जिम्मेदारी या बड़ा पद उन्हें प्राप्त हो सकता है। समाज में आपकी विश्वसनीयता और लोकप्रियता बढ़ने वाली है और आपका मन जो है वो धार्मिक कार्यों में बहुत ज़्यादा लगने वाला है। देखिए, अगर हम भगवान के साथ जुड़े रहेंगे तो हमें किसी और के पैरों में झुकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप एक बार भगवान के चरणों में झुक गए, माता पिता के चरणों में झुक गए, तो आपको कहीं और झुकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इस बात की तो गारंटी है। तो जितना ज़्यादा हो सके भगवान के साथ जुड़े रहिए, ये आपके आने वाले भविष्य के लिए बहुत अच्छा होगा। आगे वीडियो में सावधानियां हैं और अंत में है बड़े ज़रूरी उपाय। थोड़ा सा समय निकाल कर वीडियो को आप बिल्कुल अंत तक देखें। भौतिक सुख साधन से जुड़ी कोई बड़ी चीज़ आप खरीद सकते हैं और साथ ही साथ लव पार्टनर की तरफ से आपको कोई बड़ा सरप्राइज गिफ्ट मिल सकता है। दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय बना रहेगा। इसी के साथ साथ यदि अपने समय और ऊर्जा का प्रबंधन करने में आप कामयाब हो गए तो मन चाही सफलता आपका इंतज़ार कर रही है, या फिर दोस्तों आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। इसीलिए कोशिश यही करिए कि समय आप पूरा इस्तेमाल करें, कब क्या करना है, कैसे करना है, आपके पास लेखा जोखा हो। ऊर्जा का प्रबंधन हो। कई बार हम हमारी एनर्जी को फालतू के कामों में लगा देते हैं, जबकि हमको अपने मेहनत के कामों में लगानी चाहिए। तो ये थोड़े से बदलाव आपको करने हैं। आलस्य से बचना है और अपने काम को कल पर टालने या फिर किसी दूसरे के जिम्मे डालने से बचना है, अन्यथा बने बनाए काम बिगड़ सकते हैं। किसी व्यक्ति के लिए झूठी गवाही बिल्कुल भी नहीं देनी है, इतना ध्यान रखिएगा, वरना नियम उल्लंघन करने की वजह से कानूनी कार्यवाही में आप फंस सकते हैं और बड़ी परेशानी आपको झेलनी पड़ सकती है। कभी-कभी हमें ऐसा लगता है कि मित्रता में सब कुछ हम कर सकते हैं, हमें अपना बेस्ट देना चाहिए, हमें उसकी ऐसे मदद करनी चाहिए, वैसे मदद करनी चाहिए, लेकिन यही चीज़ें जीवन में मुसीबत भी देती है, इतना ध्यान रखिएगा। तो दिमाग से भी काम ले, हर समय दिल से सोचना सही नहीं है। यह समय सेहत की दृष्टि से थोड़ा प्रतिकूल है, यानी कि खतरा बन रहा है और यह मौसमी बदलाव भी हो सकते हैं। आपके घर के बड़े बुजुर्गों का भी आपको ध्यान रखना होगा और अपनी दिनचर्या और अपने खान पान को भी आपको सही रखना होगा, अन्यथा शारीरिक कष्ट आपको झेलने पड़ सकते हैं। कार्य क्षेत्र में अपने सीनियर जूनियर दोनों का सहयोग आपको मिलता नजर आ रहा है और परिवार के किसी सदस्य से जुड़ा शुभ समाचार आपको प्राप्त होने वाला है। परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी में जुटे छात्रों को मनचाही सफलता मिलने वाली है। इसी के साथ साथ प्रेम संबंध काफ़ी प्रगाढ़ होंगे और एक दूसरे के प्रति आकर्षण और नज़दीकियां बढ़ने वाली है। कठिन समय में आपका लव पार्टनर आपके लिए मददगार साबित होगा। तब आपको एक बात का एहसास होगा कि ज़िंदगी के सारे रिश्ते मोह माया है, आपका जीवन साथी हर बार आपके काम आया है। और जो हमारी धर्म पत्नी होती है या फिर आपके जो पति होते हैं, एक दूसरे का जो संग होता है वही आपको आगे बढ़ाता है। अगर आपको तो तुला राशि वालों, आज की वीडियो में बात करी पाँच सितंबर से लेकर पंद्रह सितंबर के बारे में। वीडियो पसंद आई हो लाइक ज़रूर करें, कमेंट बॉक्स में जय माता दी ज़रूर लिखें। चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं आप, बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं आप। अभी के लिए दोस्तों आप सभी दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद।